Good afternoon everyone. आज हम कर रहे हैं ट्रायंगल चैप्टर की फर्स्ट थ्योरम है, उसका नाम है Thales and BPT theorem. Thales जिसने बनाई है और बीपीटी का मतलब है बेसिक, इसका मतलब है बेसिक प्रोपोर्शनेट थ्योरम, जिसमें बेस एंड प्रोपोर्शन को लेके उसके साथ इसका कॉम्बिनेशन किया है। और जैसे जैसे हम इसकी लाइन को, स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, वैसे वैसे ही हम इसका डायग्राम ड्रॉ करेंगे और थ्योरम को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले है if a line is drawn parallel to one side of a triangle. अब देखो यहाँ पे ट्रायंगल की बात हो रही है, तो इसका मतलब हमें यहाँ पे क्या चाहिए, सबसे पहले एक ट्रायंगल चाहिए। So we will draw a triangle. Triangle draw करने के बाद ट्रायंगल ड्रॉ करने के बाद जो है हम लाइन को दोबारा से रीड करेंगे कि जो लाइन है उसे हमें ड्रॉ करना है जो कि ट्रायंगल के एक साइड के पैरेलल हो। तो ये वाली साइड के हम पैरेलल जो है वो लाइन को ड्रॉ करेंगे और वो जो लाइन है वो इंटरसेक्ट करेगी, कट करेगी अदर टू points के ऊपर जो कि एक डिस्टेंस के ऊपर होंगे दोनों साइड पे। सो ये दोनों अदर साइड्स हैं, इसके ऊपर दो पॉइंट हमने ले लिए हैं और इन दोनों को जो है हमने ज्वाइन कर देना है आपस में। और ये वाली जो लाइन है ये नीचे वाली लाइन के जो है वो पैरेलल हो जाएगी। सो अब इनको नाम दे देंगे, ट्रायंगल को नाम देंगे ए बी सी, और जो हमने दो पॉइंट लिए हैं उनको एक नाम देंगे ई और दूसरे को देंगे एफ। तो अब हम लिखेंगे यहाँ पे गिवन। गिवन में क्या आएगा, A B C is a triangle, वो एक ट्रायंगल है, in which E F parallel to B C, जिसमें ई एफ जो है वो बी सी के पैरेलल है। तो ये हमें गिवन है। अब देखो यहाँ पे लिखा हुआ है जब जो है वो दोनों जो points हैं वो जो दोनों साइडों पे हैं वो कट कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं सेम रेशो में, उन साइडों को वो सेम रेशो में डिवाइड कर रहे हैं और यही हमने जो है प्रूफ करना है। तो यहाँ पे लिखेंगे टू प्रूफ। टू प्रूफ में क्या आएगा कि ये दो पॉइंट जो हैं वो दोनों साइडों को सेम रेशियो में जो है डिवाइड कर रहे हैं। तो इसकी रेशियो क्या बनेगी, ए ई और ई बी। तो यहाँ पे आएगा ए ई अपॉन ई बी जो के इक्वल होएगा ए एफ और एफ सी के, ए एफ अपॉन एफ सी। और इस चीज़ को हमने क्या करना है, प्रूफ करना है। सो आगे है कंस्ट्रक्ट करेंगे, इसमें हम कंस्ट्रक्शन कुछ अपनी ओर से ड्रॉ करेंगे प्रूफ करने के लिए। क्या ड्रॉ करना है, ई से हम ड्रॉ करेंगे एक परपेंडिकुलर जो कि दूसरी साइड पे जाके कट होएगा, तो उसको नाम देंगे जी। और ऐसे ही एफ से जो है हम ड्रॉ करेंगे और उसको नाम देंगे एच। अब जो है बी के साथ एफ का ज्वाइन कर देंगे, सेम वे में ई के साथ जो है वो सी को ज्वाइन कर देंगे और यहाँ पे हम लिखेंगे draw E G perpendicular upon A C, E F G F H perpendicular upon A B and join कर रहे हैं हम बी टू एफ, दूसरा कौन सा कर रहे हैं ई टू सी। अब यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे इसका प्रूफ, जो हमने मेन प्रूफ करना है। सो, जो चीज़ हमारे पास है हमने उसी चीज़ को जो है वो लेके जाना है। सबसे पहले जो है ये हमारे पास एक ट्रायंगल है, सो इसमें फॉर्मूला यूज होएगा एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला होता है half into base into height. इस फॉर्मूले के साथ हम जो है इस थ्योरम को सॉल्व करेंगे। सो, सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे दो ट्रायंगल लेंगे एक साइड के ऊपर जो बने हैं। इस साइड के ऊपर लेफ्ट साइड के ऊपर जो ट्रायंगल्स बने हुए हैं हम उनको लेंगे। पहला ट्रायंगल कौन सा है, A E F, and second जो ट्रायंगल है उसके साथ जो है ये लेंगे E B F. So in triangle A E F and दूसरा ट्रायंगल जो है वो है ई बी एफ। अब इन दोनों ट्रायंगल का हमने एरिया जो है उसको रेशो में लिख लेना है। सो एरिया लिखा, एरिया का फॉर्मूला क्या है, half into base into height. तो हाफ, पहले ये ऊपर वाला ट्रायंगल देखो, यहाँ पे देखो एक तो हाफ है, तो अब लेंगे हम बेस, और इस ट्रायंगल में एंगल, राइट एंगल ये बन रहा है, है ना, तो ये राइट एंगल बन रहा है तो किसके ऊपर बन रहा है, वो ए ई के ऊपर बन रहा है, तो बेस क्या हुआ इसका, ए ई।
अब इसकी हाइट क्या होएगी? अब जिस चीज़ की ऊपर जो है जिसके साथ हमें पता चल रहा है कि ये एंगल जो है वो उसकी लेंथ कितनी है, तो वो उसकी हाइट हो जाएगी। तो किससे पता चलेगा? एफ एच से। तो ये आ गया एफ एच। और नीचे ही सेम वे में हाफ जो दूसरा ये नीचे वाला ट्रायंगल है इसका भी बेस, ये इस चीज़ का बेस जो है किसके ऊपर बना हुआ है? ई बी के ऊपर। और इसकी हाइट जो है, क्योंकि ये ऑब्ट्यूज एंगल है तो इसकी हाइट बाहर की तरफ है, क्योंकि राइट एंगल हाइट तो हम बाहर से नापेंगे तो उसका मेजर करेंगे। सो इसकी हाइट क्या हुई? Same F H. तो अब इसके साथ जो है हाफ के साथ हाफ कट हो गया, यहाँ पे एफ एच के साथ एफ एच कट हो गया, तो हमारे पास क्या बचा? ए ई अपॉन ई बी। इसे हम देंगे वन। सेम वे में अब हम सेकंड साइड लेंगे तो उसमें क्या होएगा? इन ट्रायंगल, सेम ट्रायंगल फिर से वही लिया जाएगा, ए ई एफ एंड दूसरा ट्रायंगल कौन सा होएगा इस साइड से हिसाब से? एफ सी ई। तो यहाँ पे आएगा ट्रायंगल एफ सी ई और इसको भी हम सेम रेशो में लेंगे, area of triangle A E F upon area of triangle F C E. तो इसमें भी सेम हाफ, तो इसमें जो है बेस क्या बनेगा? तो ये वाला, ये वाली साइड की तरफ जो है बेस ये बन रहा है, क्योंकि ये वाली इसकी हाइट है, तो जहाँ पे एंगल बन रहा है, जहाँ जिसके ऊपर एंगल बन रहा है उस लाइन को हम बोल देंगे बेस। तो ए एफ हुआ बेस और इसकी हाइट हो जाएगी ई जी। सेम वे में जो नीचे वाला एंगल है, ट्रायंगल है, उसमें भी उसका बेस जो है इसके ऊपर बन रहा है, तो ये एफ सी हुआ उसका बेस और हाइट उसकी भी क्या है, बाहर की तरफ बन जाएगी। तो यहाँ पे आएगा एफ सी इंटू ई जी। अब हाफ के साथ हाफ कट हो गया, ई जी के साथ ई जी कट हो गया, तो हमारे पास क्या बचा? A F upon F C. तो इसे दिया नंबर टू। अब उसके बाद जो है हम लिखेंगे, एक नोट लिखेंगे। नोट क्या है उसमें हमें ये चीज याद रखनी है, जो ट्रायंगल इसमें हमें दिए हुए हैं, ये नीचे में ये वाले जो ट्रायंगल हमें दिए हुए हैं, जो ट्रायंगल ई बी एफ है एंड ट्रायंगल एफ सी ई है, आर on the same base, वो सेम बेस के अंदर है। सेम बेस कौन सा है? ई एफ एंड दूसरा क्या है? बी सी। तो वो कौन से ट्रायंगल में बने हुए हैं? उसका बेस देखो कौन सा है, ये ट्रायंगल किस चीज के ऊपर बने हुए हैं? ई एफ में। तो बेस क्या हुआ? E F and same parallel lines. और कौन सी पैरेलल लाइंस में बने हुए हैं? E F and B C के बीच में। तो E F and B C. अगर ये दोनों ट्रायंगल जो हैं वो सेम बेस ई एफ पे बने हुए हैं और जो है same parallel lines E F and B C के ऊपर बने हुए हैं, देन इसका क्या मतलब हुआ? जो ट्रायंगल ई बी एफ है वो इक्वल है triangle E C F C E के। तो इसे हम देंगे number 3। Then from 1 2 and 3, अगर ये वाला जो है ट्रायंगल ए एफ, ए ई एफ और ए ई एफ, ये तो इक्वल ही है सेम, तो दूसरे भी दोनों सेम हो गए। दैट्स मीन अगर ये दोनों आपस में सेम है तो क्या आ जाएगा? जो एरिया जो है A E F upon triangle E B F वो इक्वल हो जाएगा area triangle A E F triangle F C E के। तो ये आपस में इक्वल हो गए। इक्वल होने के साथ जो है जो इनके आंसर्स आए वो भी आपस में रेशो जो है वो इक्वल होगी। सो रेशो क्या आई? ए ई अपॉन ई बी वो इक्वल हो जाएगी A F upon F C के। तो ये दोनों इक्वल हो गए। तो हमने प्रूफ क्या करना था? यही प्रूफ करना था। ये है हमारा प्रूफ। तो ये हमने प्रूफ कर दिया। तो इसके साथ क्या हुआ? ये हेंस प्रूव्ड। Thank you. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है then like, comment and subscribe करें।